मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रथ पर सवार होकर जबलपुर पहुंचे। यहां पर आयोजन कार्यक्रम के दौरान उन्होंने लाडली योजना की शुरुआत की। सवा करोड़ बहनों ने लाडली योजना में रजिस्ट्रेशन करवाया है, जिसकी पहली किश्त एक हजार रुपए की मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan ने दी। इस दौरान उन्होंने कहा कि 10 जून की तारीख इतिहास के पन्नों पर दर्ज हो गई है।
बेटियां लॉ एंड ऑर्डर संभालने का काम बखूबी कर रही है। 50% आरक्षण दिया शिक्षक जैसी नौकरियों में। एक काम और जिसका बहुत सकारात्मक असर हो रहा है कि अगर कोई जमीन, मकान, खेत, संपत्ति रजिस्ट्री अगर बहनों के नाम से कराएंगे तो स्टाम्प शुल्क, रजिस्ट्री शुल्क केवल 1% लगेगा। तो रजिस्ट्री शुल्क का पैसा बच जाए, इसलिए रिसेंटली अगर आप देखेंगे तो बहनों की नाम पर होने वाली रजिस्ट्री में अप्रत्याशित, अप्रत्याशित वृद्धि हुई है और उनका सशक्तिकरण हुआ है। गरीब बहनों के लिए और कई योजनाएं थी, बेटियों को साइकिल हो या बेटा बेटी के जन्म के पहले मजदूर बहन को 4000 रुपया हो, जन्म के बाद 12000 रुपया हो, ताकि बेटा बेटी को जन्म देने के बाद वो आराम कर सकें। लेकिन आज उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण कड़ी जुड़ रही है, वह है मुख्यमंत्री Ladli Behna Yojana. मैंने देखा कई बार छोटी-छोटी जरूरतों के लिए बहनों को परेशान होना पड़ता था। अगर पैसे ना हो और बेटा बेटी किताब मांग ले, कोई सामान मांग ले, तत्काल दवाई लाना हो और जरूरी काम करना हो, बहन अपने आप को असहाय महसूस करती थी। और इसलिए मुझे लगा, क्योंकि 2017 में बेगा भारिया सहरिया बहनों के खाते में 1000 रुपया डालना शुरू किया था, जो अत्यंत पिछड़ी जनजातियों से आते थे। लेकिन जब हमने उसका इम्पैक्ट देखा तो बच्चों के पोषण का स्तर उससे सुधरा।
तो वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने BJP और कांग्रेस पर नकल करने का आरोप लगाया और आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस के साथ-साथ BJP भी आपके बताए रास्ते पर चलने लगी। कर्नाटक में कांग्रेस की गारंटी आपके मैनिफेस्टो की नकल थी, अब MP में BJP ने आपकी राह पकड़ ली है। अच्छी बात है, जनता का भला होना चाहिए, चाहे ये पार्टी करे या वो पार्टी, इससे फर्क नहीं पड़ता। बता दें, कांग्रेस ने कर्नाटक में बिजली के 200 यूनिट फ्री कर दिए हैं। साथ ही कर्नाटक में महिलाओं के लिए बस यात्रा को भी फ्री करने का ऐलान किया है।